असलाम वालेकुम एस्टूरेंट्स वेलकम टू स्टूरेंट स्टेडिस कॉर्णर आज हम लेसन नाइन में इफ स्टेट्मेंट सीखेंगे इस्टूरेंट्स इफ स्टेट्मेंट पर बात करेंगे इफ एल्स स्टेट्मेंट पर बात करेंगे difference between double m% and single m% पर्सेंट बात करेंगे difference between double और के lines आपके पास double pipeline आपके पास operator हो तो उसका क्या मतलब है और single pipeline operator क्या मतलब है इसके बात करेंगे Students अब इसके practical की कुछ बात करते हैं और मैं आपको करके दिखाती हूँ कि किस तरह से आप if statement को use करेंगे और for example students मैंने यहाँ पे एक type किया console.write line और मैंने यहाँ पे लिखा enter any number अब students मैं के number ज़ए users input लेना जाते हैं users input लेने के लिए हम यहाँ पे type करते हैं console.readline students readline का जो keyword है हमारे पस वो string को read करता है यहाँ user input से string को read करेगा अब मैं चाहती हूँ number तो number के लिए मुझे क्या करना होगा यहाँ पे मैं आपको देखते हूँ एक मैंने integer type ली और एक variable मैंने लिया for example variable का नाम रखा number equals to new का keyword sorry equals to उसके बाद मैं आपको दिखाते हूँ के अब आपके पस यहाँ पे compiler error दे रहा है क्या कह रहा है cannot implicitly convert type string to int यहीं आप string को int में convert नहीं कर सकते हैं फिर इसके लिए students मैंने आपको previous session में इसका जिकर किया था तो आपको इसमें data type conversion का tutorial देखना होगा आप यहाँ पे लिखेंगे int dot parts उसके बाद आपको आपका जो यहाँ पे int type का integer number है वो इसको read कर लेगा मैं आपको करके दिखाती हूँ control s अब इस students मैं यहाँ पे condition लगाऊंगी if else की सबसे पहले मैं if लिखूंगी if के अंदर हम condition mark करते हैं अब मैं यहाँ पे round bracket के अंदर condition mark करूंगी मेरे पास variable है number मैंने कहाँ अगर number मेरे पास equal to 1 हो तो मेरे पास print हो जाए console.rightline number is 1 अब इस students मैं आपको यह दिखाती हूँ कि अगर मेरे पास user number 1 देगा तो यह statement read होगी 1 number is 1 इस students अगर आपके पास यह condition true होगी तब आपके पास किस statement को read करेगा otherwise इस statement को read नहीं करेगा for example मैं यहाँ पे 1 नहीं enter करी मैं enter करी हूँ 9 program में मेरे पास गी number print मेरे पास जो condition करेगा match नहीं करी इस पर इस number is 1 उसके बाद मैं आपको करके दिखाती हूँ अगर मुझे multiple conditions लगानी है तो आप multiple condition भी लगा सकते हैं कैसे for example students मैं नहीं यहाँ पे एक condition mark की just copy and paste मैं नहीं आपे कहा कि अगर user 2 देगा तो यहाँ पे मेरे पास print हो जाए number is 2 अब assurance अगर मेरे पास यह condition true होगी तो यह वाले statement read होगा और print हो जाएगा अगर मेरे पास यह वाली condition true होगी तो यह मेरे पास यह print हो जाएगा कुछ statements मैं लिख ले थी for example मैंने यहाँ पे condition लगाई है 1, 2 और 3 पे अब मेरे पास अगर कोई 1 print enter होके और condition match होगी तो मेरे पास यह statement read होगी otherwise यह statement read नहीं होगी और अगर 2 enter करेगा तो मेरे पास यह statement read होगी 3 enter करेगा तो यह statement read होगी कैसे? मैं आपको करके दिखाते इस student for example यह मैं 1 की बात कर रही थी तो मेरे पास number is 1 print हो रहा था अब मैंने यहाँ पे लिखा 2 तो मेरे पास print होगी है number is 2 अगर मैं student 3 लिखूंगी तो मेरे पास यह वाली statement read होगी which is number is 3 और इन तीनों में से अगर कोई मेरे पास condition नहीं match करेगी तो फिर मेरे पास कुछ भी print ही होगा यह देख लेगा अब इस students में एक और मेरे पास वे क्या है कि मैं last में क्या एक condition mark कर दूँ यहाँ पे if अगर मेरे पास number not equal to one or end end की condition mark कर दी for example इस students मैंने यहाँ पे और मैंने यहाँ पे लिखा अगर मेरे पास number not equal to two हो end अगर इन सब में से मेरे पास कोई भी चीज मैच नहीं करेगी तो फिर मेरे पास क्या हो number यहाँ पे जो statement मैं लिखूंगी वो read होगी not equal to three हो तो मैंने कहा यहाँ पे मैं जो line लिखूंगी वो print हो जाए और मैं यहाँ पे लिख रही हूँ number is not one two or three इसका मतल यह हुआ student के इन तीनों में से कोई भी number मेरे पास यह मौजूद नहीं है इस वरस से मेरे पास यह condition false हो जानी चाहिए अब मैंने यहाँ पे लिख रही हूँ 45 तो क्या आ रहा है number is not one two or three students अगर मेरे पास यह condition match नहीं करेंगे तो मेरे पास यह तरह से यह तरह से यह वालट यह वरी condition रिख रही हूँ इस student मैं यहाँ पे multiple if लिख हूँ बार बार मेरे इस repetition हो इसको मैं remove करने के लिए यहाँ पे use करते है else if मैं यहाँ पे else की condition लगा रही हूँ else if else if अब मेरे पास क्या होगा students कि अगर मेरे पास यह condition यहाँ पर else if का benefit ही होता है अगर मेरे पास यह condition true हो जाती है तो statement if if करके बार बार read नहीं करता आपको यहाँ पे जो भी condition match होती है उसको read करता है उसके बाद next को जाके read नहीं करता compiler और last में students मुझे यहाँ पे else if में लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास अगर ये condition true नहीं होगी और ये भी condition true नहीं होती और ये condition भी true नहीं होती तो obviously वो else में print कर देगा और else में मुझे यहाँ पे कोई भी condition mark करने की जरूरत नहीं है अब क्या करेगा मेरे पास compiler कि if के condition control यहाँ पे आएगा इसको read करेगा condition false होगी फिर उसके बाद मेरे पास इसको आके read करेगा condition false होगी फिर इसको read करेगा अगर मेरे पास condition false होगी तो direct आके else में आप पास जो भी condition लिखी होगी उसका print करते हैं मैं आपको दिखा रही हूँ enter any number मैंने लिखा 34, number is not 1, 2 और 3, यह थी मेरे पास student if, else if, और else ही conditions, अब मैं आपको बताती हूँ, m% और और की बात करता है इस students मैंने यहाँ पे लिखा कि enter any number और मैंने एक variable के अंदर एक number ले लिए user's input, अब मैं यहाँ पे mark कर रही हूँ एक condition, मैंने यहाँ पे लिखा if अगर मैंने पास number equal equal to 10 हो, अब इस students मैं यहाँ पे और की condition mark कर रही हूँ और number equal equal to 20 हो तो मेरे पास यहाँ पर print हो जाए number is 10 और 20 अब मेरे पास students, अगर मैं double pipeline यहाँ पे लगाती हूँ तो मेरे पास होता यह है कि अगर मेरे पास यह condition true होती है, तो आपके पास control नहीं चाहता है, इस line को read करता है और print कर देता है for example, मैं आपको यहाँ पे इसको execute करके दिखाती हूँ अब मैंने यहाँ पे लिखा 20 number is 10 और 20 यहाँ पे print होगी अब student, अगर मैं यहाँ पे single pipeline लिखूँगी, तो होता क्या है आपके पास, control हमेशा first condition को read करेगा अगर आपके पास यह true या false जो भी होती है, उसके बाद आगे second condition को read करेगा इसी तरह से अगर मैं बात करूँ और M% की तो M% में अगर आप double sign यहाँ पे mark करते है M% का तो आपके पास अगर first condition उसको true मिलती है जब first condition उसकी अगर false होती है तो आगे statement को print कर देता है के condition आपके पास जो भी वहाँ पे condition, condition या according जो भी आपको statement यहाँ पे लिखे होगे उसको print कर देगा अगर मैं इसकी जगाँ पे यहाँ पे single लगाँगी तो हर condition को जाके read करेगा कैसे मैं आपको करके दिखा दीगा मैंने यहाँ पे इसको control यह क्या आपके पास students इतना minor difference नहीं है लेकिन आपको इसकी speed basically speed slow हो जाती है अगर आपको faster read करवाना है तो यह अच्छी बात है कि जब यहाँ से read करेगा और उसको first condition ही false मिलेगी तो उसको statement print कर देना चाहिए उसको आगे जाने की ज़रूरत नहीं है तो इसके लिए मुझे यहाँ पे मिरे पास best option यह है कि मैं यहाँ पे double ampersand का sign लगाऊ इसलिए इसी तरह से अगर मैं चाहती हूँ कि बार बार मिरे पास condition read ना हो next condition अगर मुझे इसको first condition और की condition के अंदर यहाँ पर अगर इसको यहाँ पे first condition pro मिलती है तो इस statement को print कर दे तो best option आपके पास यह है students कि आप double sign और का लगाए यह double pipeline लगाए और double sign आप m% का यूज करें that is good that's it student आज की tutorial में मैंने आपको क्या सिखाया if lc conditions लगाना सिखाई m% single m% और double m% में difference बताया double और double pipeline आप लगाते हैं वो उसमें और single में difference बताया मैंने आपको students मजीद अगर कोई भी आपके पास ऐसी आपको problem है जो कि आपको समझ में नहीं आती आपके पास कोई problem है आप उसको नीची नीची comments कर सकते हैं मैं आपकी comments कर reply कर दूँगी thank you for watching students have a nice day Allah Hafiz